हेलो एवरीवन, आज का जो हमारा टॉपिक है वो केमिकल बॉन्डिंग का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, oxidation number based on structure. होता क्या है, कई बार हम कुछ कंपाउंड के oxidation state हमारी ट्रेडिशनल जो मेथड होती है उससे नहीं निकाल सकते। जैसे कि अगर मैं बात करूं कि हमारे पास अगर सी आर ओ फाइव है तो क्रोमियम का oxidation state आपको मिलेगा प्लस टेन, जो पॉसिबल यहाँ पर नहीं है। सो यहाँ पर हमें उसका oxidation state निकालना होगा स्ट्रक्चर के बेस के ऊपर, और उसका स्ट्रक्चर जो होता है वो बटरफ्लाई स्ट्रक्चर होता है, जहाँ पर आप देख सकते हो पेरोक्साइड लिंकेज है, ये पेरोक्साइड्स है और ये ऑक्साइड है। सो ऑक्सीजन अलग-अलग स्टेट के अंदर है। क्रोमियम ने कितनी लिंक बनाई देख लो, एक दो तीन चार पाँच छः, तो इसलिए क्रोमियम का स्टेट यहाँ पर क्या आएगा, प्लस सिक्स। समझ में आएगा? वैसे भी देख लो, minus one minus one plus two, minus two, I am sorry, minus one minus one, so total minus six charge है, which should be compensate, compensated by, uh, plus six. ठीक है, ऐसा एक और स्ट्रक्चर बताता हूं जो है H two S O five. इसका नाम है पेरोक्सोमोनोसल्फ्यूरिक एसिड। ट्रेडिशनल मेथड से इसका oxidation state कुछ और आएगा, लेकिन ये जो स्ट्रक्चर है वो कुछ ऐसा है, H two S O five. ये माइनस टू है, ये माइनस टू है, ये माइनस वन है। यहाँ पर क्योंकि यहाँ पर ये टोटल माइनस टू होता है, ठीक है, उसमें से ये प्लस वन और ये माइनस टू, मतलब ओ एच का हो जाएगा माइनस वन, और यहाँ पर ये पेरोक्साइड्स है। ठीक है, तो सल्फर यहाँ पर, सल्फर क्या हो जाएगा यहाँ पर कि अगर आप ये पेरोक्साइड मतलब ओ लिंक होती है, ओ ओ एच ऐसे होगा ना, समझ में आ गया। सो यहाँ पर minus two minus two minus one और ये भी माइनस वन, तो oxidation state क्या हो जाएगा आपका, प्लस सिक्स हो जाएगा, सल्फ्यूरिक जितना ही होता है। समझ में आ गया। तो यहाँ पर आपको है ना स्ट्रक्चर की ज़रूरत पड़ेगी। आप डायरेक्टली ट्रेडिशनल मेथड, एक्स वाली मेथड या कुछ, अ, वेरिएबल पुट करके आप फाइंड करोगे तो आपका आंसर गलत आएगा। ठीक है, अ, यहाँ पर एक और चीज़ भी देख लेते हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपने शायद नाम सुना हो पैराडॉक्स, पैराडॉक्स ऑफ Fractional oxidation number. यहाँ पर कोई भी एलिमेंट जो अलग अलग स्टेट में एग्जिस्ट करता हो उसका oxidation state निकालने की मेथड है। कई बार इसके स्ट्रक्चर के रिगार्डिंग सवाल भी आता है। मैं आपको कुछ एग्जांपल लेता हूँ, जैसे कि अगर मेरे पास है सी थ्री ओ टू, ठीक है, स्ट्रक्चर देखना है इसका, सी थ्री ओ टू, ठीक है। So you can see here कि कार्बन यहाँ ओ के साथ जुड़ा है तो ये माइनस टू तो कार्बन हो जाएगा प्लस टू, ये माइनस टू तो कार्बन हो गया प्लस टू, ये कार्बन तो दोनों कार्बन के साथ जुड़ा है मतलब कंसीडर नहीं होगा। सो कार्बन का टोटल चार्ज कितना आया, तो प्लस फोर आया, जो कि डिवाइड करना होता है तीन के अंदर। सो कार्बन का स्टेट आ गया हमारा fractional, that is four by three. अलग अलग स्टेट में कार्बन है, इसको पैराडॉक्स बोला जाता है, paradox of fractional oxidation number. ऐसा ही एक और पॉपुलर एग्जाम्पल जो है B R three O eight, ठीक है। B R three O eight का स्ट्रक्चर जरा देखो आप, यहाँ पर तीन बी आर ऐसे मैं बता देता हूँ, B R three O eight, यहाँ पर तीन, यहाँ पर तीन और यहाँ पर दो। हेलोजन की वैलेंस शेल के अंदर सात इलेक्ट्रॉन होता है, इसने सेवन बॉन्ड बनाए हैं, इसने भी सात बनाए हैं, इसने छः बनाए तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर होगा। ब्रोमीन ने ब्रोमीन के साथ बनाया तो ये कोवलेंसी oxidation state में कंसिडर नहीं होगी। Minus two minus two minus two, bromine will be plus six, ये भी सेम है मतलब प्लस सिक्स, जबकि ये माइनस टू माइनस टू मतलब हो जाएगा माइनस, सॉरी प्लस फोर, ये माइनस टू माइनस टू, तो सेटिस्फाई करने के लिए इसको होना पड़ेगा प्लस फोर। सो स्टेट क्या हो गया देखो आप टोटल। तो अगर मैं यहाँ पर बात करूँ इसकी तो ब्रोमीन का स्टेट हो गया आ, ये दस और सोलह, सिक्सटीन डिवाइडेड बाई थ्री, ठीक है, sixteen divide by three state में ब्रोमीन एग्जिस्ट करता है। फ्रैक्शन में होता नहीं है, इसको पैराडॉक्स बोला जाता है। सेम वे हमारे पास एक और स्ट्रक्चर है S four O six two minus, ठीक है। चलो S four O six two minus का स्ट्रक्चर जो है वो कुछ ऐसा है, S double bond O S S, यहाँ पर भी एस डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पर डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पर ओ माइनस, यहाँ पर डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पर ओ माइनस, ठीक है। सो अलग अलग स्टेट देख लो आप, यहाँ पर माइनस टू, माइनस टू, ठीक है, ये तो सल्फर खुद के साथ है, ये माइनस वन है, so minus two minus two minus one, तो यहाँ पर प्लस पाँच हो जाएगा, ये भी प्लस पाँच हो जाएगा, ये तो खुद सल्फर के साथ जुड़ा है मतलब जीरो हो जाएगा। तो एवरेज क्या आ जाएगी आपके पास सल्फर की, पाँच और पाँच दस, किसमें किसमें डिवाइड करना है, चार में डिवाइड करना है। सो ऐसे बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स आपके सामने आते हैं। ये है paradox of fractional oxidation number, ठीक है।